Jai Hind everyone, welcome back to my channel. This is Shivangi Bhatt और आज की वीडियो का हमारा टॉपिक है Health and Hygiene, जो आपका Naval Service Subject Nau sainik Camp 2022 के अंडर आता है। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला हमारा क्वेश्चन है कि आप हाइजीन को डिफाइन करिए। तो हाइजीन एक ऐसी साइंस है, एक ऐसा तरीका है जिससे एक इंडिविजुअल और एक कम्युनिटी की हेल्थ को प्रिजर्व और इम्प्रूव किया जाता है। सेकेंड क्वेश्चन, हम अपना पर्सनल हाइजीन कैसे मेंटेन कर सकते हैं? भैया सबसे पहले तो अपना सफिशिएंट आवर्स लो स्लीप के, that is your seven to eight hours. अच्छे तरीके से regularly you should take a bath, you should eat, you should drink properly because your body requires, ठीक है, अ लॉट ऑफ वाटर। फिर अपनी बॉडी का जो स्किन, हैंड, हेयर, टीथ, ठीक है, इन सबको, इन सब की क्लीनलीनेस को मेंटेन करना, जैसे brush twice a day, right, exercise और वर्कआउट करना बहुत इंपॉर्टेंट है। Eat healthy food and have proper rest. अगला है कि आपका कैंप, कोई भी आपका कैंप लगता है ncc का, तो उसमें क्या-क्या अरेंजमेंट्स बनाने चाहिए ताकि सैनिटेशन सही तरीके से इंश्योर्ड रहे। Because see there are so many people जो एक साथ रहते हैं, बहुत सारे कैडेट्स होते हैं ना, तो उस केस में सैनिटेशन को और Health and Hygiene को मेंटेन करना और इंपॉर्टेंट बन जाता है। तो सबसे पहली चीज़ है sufficient water should be available, खाने की साफ़ सफाई और सिक्योरिटी, जब तक एटलीस्ट खाना डिस्ट्रीब्यूट नहीं हो जाता, जैसे आपकी मक्खी, फ्लाइज, राइट, मॉस्किटोज़, ये सब सब आपका वहाँ पे घूमे ना। गार्बेज है, इसको दूर फेंकना चाहिए, क्योंकि ताकि भैया वो फ्लाइज ऐसा ना हो कि वहाँ पहले सबसे पहले गार्बेज में बैठ रही हैं फिर आके आपके ऊपर बैठ रही हैं, ठीक है, जिससे डिजीज़ेस बढ़ सकती हैं। फिर आपका जो एरिया है कैंप का उसको साफ़ रखना चाहिए, जो आपके वॉशरूम्स हैं वो कैंप से दूर होने चाहिए। अगला है आपका गुड हेल्थ के एलिमेंट्स क्या क्या हैं। गुड हेल्थ में देखो आपका फिजिकल हेल्थ भी आता है, मेंटल हेल्थ भी आता है। सबसे पहली चीज़ है कि आपकी body should be disease free. अगला है कि आप अच्छे से हार्डवर्क कर पाएँ विद एफिशिएंसी एंड एंथुजियाज्म। ऐसा ना हो कि भैया बहुत वीकनेस फील हो रही है, हद से ज़्यादा लेजीनेस लग रही है, मन नहीं कर रहा, राइट, और काम नहीं हो रहा, ठीक है, ये चीज़ नहीं होनी चाहिए। आप स्ट्रेस, एंग्जाइटी और स्ट्रेन को अच्छे से इंड्योर कर पाएँ। चीयरफुलनेस और करेज आप में होना चाहिए, सेल्फ कंट्रोल और सेल्फ कॉन्फिडेंस होना चाहिए और एक अच्छा पॉजिटिव मेंटल एटीट्यूड होना चाहिए। फिर है आपका फिजिकल हेल्थ क्या है, तो फिजिकल हेल्थ एक ऐसी कंडीशन है, ठीक है, it is a state of your body जिसमें आप डिजीज़ फ्री हैं और जितनी भी रिक्वायरमेंट्स हैं आपकी बॉडी की वो सब आपकी फुलफिल हो रही हैं, लाइक your खाना खाना, बैलेंस डाइट, पानी पीना। फिर अगला है आपका मेंटल हेल्थ क्या है। मेंटल हेल्थ एक ऐसा स्टेट है आपकी माइंड का जहाँ पे आपका माइंड भी डिजीज़ फ्री है। आप माइंड के लिए डिजीज़ेस क्या क्या हैं, जैसे आपका एंग्जाइटी है, स्ट्रेन है, प्रेशर है, ये सब चीज़ों से आप फ्री हो और आप जो भी लाइफ में डिफ़िकल्टीज़ आती हैं इनसे आप कोप कर पा रहे हो। कोई भी लाइफ में सडन चेंजेस आ रहे हैं इनसे आप कोप कर पा रहे हो। आपकी रिलेशनशिप्स अच्छी हैं, ठीक है, अपनी फैमिली, फ्रेंड्स, रिलेटिव्स, इन सब चीज़ों से, आपके स्पाउस से हेल्दी रिलेशनशिप है, फाइन। फिर आप एक अच्छे और प्रोडक्टिव तरीके से अपना जो वो है ना वर्क उसे कर रहे हो।
फिर है आपका बेनिफिट्स क्या हैं योगा के, तो देखो इससे आपका स्ट्रेन, टेंशन, एंगर, स्ट्रेस ये सब दूर होता है। योगा आपका हार्मोनाइज करता है जितने भी बॉडी में सारे डिस्टर्बेंसेस हैं, मतलब सारे डिस्टर्बेंसेस को हटाता है, आपकी बॉडी को एक हार्मनी में लेकर आता है और इल इफ़ेक्ट्स को हटाता है। ये एफिशिएंसी लाता है और मेंटल क्लैरिटी भी लेकर आता है। एक ऐसा पर्सन है जो अपने पावर ऑफ थॉट्स यानी कि पॉजिटिव थॉट्स और जो जब आपका माइंड बहुत ज़्यादा सोचता है, आपके दिमाग में बहुत ज़्यादा थॉट्स आते हैं, वो चीज़ें भी इससे हटती है और एक चार्मिंग पर्सनालिटी आती है बाहर। योगा आपका हेल्थ हेल्प करता है जिससे आपके जो नेचुरल रिदम है, जस्ट देखो जैसे एक परफेक्ट ह्यूमन बीइंग को फंक्शन करना चाहिए ना, ऐसे अगर आपका शरीर फंक्शन करता है तो that is a state of a healthy person, ठीक है। या आपका योगा ये सब चीज़ें आपको बेसिकली देता है। अगला है आपका स्केलेटन। स्केलेटन आपकी बॉडी को शेप प्रोवाइड करता है। स्केलेटन ही हमारे जो इंपॉर्टेंट ऑर्गन्स हैं जैसे आपका ब्रेन, हार्ट और लंग्स, इन सबको प्रोटेक्ट करता है। हमारी बॉडी में टोटल 206 बोन्स हैं और फ्लैट बोन्स हैं जो हमारे क्रेनियम, शोल्डर और हिप में पाई जाती हैं। फिर हमारी रिस्ट और एंकल्स में कौन सी बोन पाई जाती हैं, that is your short bones, right. अगला है हमारा जहाँ पे दो या दो से ज़्यादा बोन्स मिलती हैं, एक ऐसा पॉइंट, तो वो है आपका जॉइंट। फिर है आपका कि जहाँ पे हमारा जो ब्लड है, ठीक है, ब्लड का ब्लड का सर्कुलेशन कौन से ऑर्गन में होता है, that is your heart. Heart आपका किस तरफ को टिल्टेड होता है, ठीक है, चेस्ट के, तो that is your left left तरफ पे आपका टिल्टेड होता है। और आपका जो हार्ट है उसका साइज़ हमारी फिस्ट के बराबर, हिंदी में कहें तो मुट्ठी के बराबर होता है। हार्ट आपका कितने कंपार्टमेंट्स में बटा हुआ है, तो वो आपका लेफ्ट और राइट दो कंपार्टमेंट्स में बटा बटा हुआ है। कौन सी साइड जो है कंपार्टमेंट की वो इम्प्योर ब्लड कैरी करती है। देखो यहाँ पे इम्प्योर ब्लड कहने का मतलब है डीऑक्सीजनेटेड ब्लड, राइट। तो ये है आपका right side of the compartment. आपका प्योर ब्लड मतलब ऑक्सीजनेटेड ब्लड कौन सा साइड कैरी करती है, तो that is your left side. फिर है आपका जो ऑक्सीजन है और नरिशमेंट है बॉडी को, वो, वो कौन प्रोवाइड करता है, तो that is your blood. Blood में ही आपके सारे न्यूट्रिएंट्स, विटामिन्स ये होते हैं और ब्लड में ही आपका ऑक्सीजन भी होती है कि जब वो सेल सेल तक जाती है एक एक करके, तो सारी सेल्स जितना उनको रिक्वायर्ड होता है उतना वो ऑक्सीजन लेते हैं और जितना उनका कार्बन डाइऑक्साइड होता है जो प्रोसेस में निकलता है तो उसको मतलब वापस ब्लड में ही भेज देते हैं। फिर आपका जो ब्लड सर्कुलेशन है ये किसकी हेल्प से होता है, तो that is your heart and blood vessels. फिर आपका जो ब्लड वेसल है, कौन सी ब्लड वेसल आपका प्योर ब्लड कैरी करता है, प्योर कहें तो फिर से आपका ऑक्सीजनेटेड ब्लड है, तो ये हैं आपकी आर्टरीज। और कौन सा वेसल आपका इम्प्योर ब्लड या डीऑक्सीजनेटेड ब्लड कैरी करता है, तो ये है आपके वेन्स।
इंपॉर्टेंट ऑर्गन कौन सा है रेस्पिरेशन के लिए, तो दैट इज़ योर लंग्स। फिर है आप रेस्पिरेटरी सिस्टम का फंक्शन बताइए, दैट इज़ सिंपल। जब एक इंसान, जब एक ह्यूमन बीइंग इनहेल करता है तो फ्रेश एयर जाती है उसके लंग्स में, फ्रेश फ्रेश एयर में आपका ऑक्सीजन भी इंक्लूड होती है। फिर जब वो ऐसे इनहेल करता है तो वो जाता है फटाफट आपके ब्लड वेसल्स में पंप हो जाता है, ठीक है, पंप हो जाता है तो उसमें फिर आपका ब्लड में क्या आ जाती है, ऑक्सीजन आ जाती है, जो जिसको हम बोलते हैं ऑक्सीजनेटेड ब्लड। फिर वो आपका सारा बॉडी तक जाता है, ठीक है, और जितना भी मतलब सेल्स को जितना भी रिक्वायर्ड होता है ब्लड वो सब लेते हैं वहाँ से। सेल्स अपना जितना भी उनका वेस्ट होता है, that is your carbon dioxide या और कोई वेस्ट हो गया, और कोई मतलब जैसे कोई सॉलिड हो गया थोड़ा बहुत, ठीक है, वो सब उसमें डाल देते हैं। और फिर वो आपका जब आप ब्रीद आउट करते हो तो आपका सारा वो आ, जो आपका कार्बन डाइऑक्साइड होती है वो बाहर आ जाती है और आपका थोड़ा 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 वेस्ट आपका एक्सक्रीटरी सिस्टम में जाता है, कलेक्ट होता रहता है, ठीक है, फिर एक्सक्रीशन के थ्रू इट गोज आउट. फिर आपका फंक्शन क्या है स्केलेटन का, तो आपका जो बोन्स है हमारी बॉडी की वो एक शेप और एक फर्मनेस प्रोवाइड करती हैं बॉडी को। ये आपका एक बहुत इंपॉर्टेंट ऑर्गन है बॉडी का और ये आपका प्रोटेक्ट करता है आपके brain, heart, lungs, spinal cord को भी। टोटल हमारी बॉडी में 206 बोन्स हैं। बोन्स आपका शॉर्ट हो सकती हैं, लॉन्ग हो सकती है, फ्लैट हो सकती हैं और इरेगुलर हो सकती हैं। फिर है आपका जो बॉडी है ह्यूमन बीइंग की, उसका स्ट्रक्चर के अंदर क्या क्या आता है, तो सबसे पहला है आपका स्केलेटन, फिर muscles, blood circulatory organ, respiratory system, digestive system, excretory system और आपका nervous system organs. Nervous system सारा आपका स्पाइनल कॉर्ड से ऊपर जो ब्रेन तक कनेक्ट करती हैं आपकी सेल्स। तो यहाँ आज का टॉपिक हमारा ख़त्म होता है और मिलते हैं अगले वीडियो में। और अगले वीडियो में देखो हम ट्राई करेंगे कि अगर Health and Hygiene के और भी कोई इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हों तो हम उसको भी उठा के बना पाएँ, क्योंकि Health and Hygiene अपने आप में एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है। और देखो ये चीज़ सिंपल होती है, राइट, लेकिन आपका इम्पॉर्टेंट भी होती है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन टेक केयर, जय हिंद।